स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में हम bessel function से रिलेटेड सेकंड रिकरेंस फार्मूला जो है उसको ड्राइव करने जा रहे हैं। फार्मूला हमारे पास गिवन है d by d x x to raise power minus n j n x is equal to minus x to raise power minus n j n plus one into x. ये हमने जो है वो प्रूव करना है और जे एन एक्स जिसको हम bessel function का नाम देते हैं, बाय डेफिनेशन उसकी ये वैल्यू होती है जो हमने दो वीडियोस पहले ड्राइव की थी। अगर आपको कंफ्यूजन है तो पिछली वीडियो का लिंक आपको नज़र आ रहा होगा, आप क्लिक करके इसका पूरा प्रूफ भी देख सकते हैं। अब हमने ये सारी जो है वो प्रूव करना है। डेरिवेशन हम एकदम से स्टार्ट नहीं कर रहे, बल्कि पहले देख लेते हैं कि कौन-कौन सी चीज़ें डेरिवेशन के अंदर यूज़ होनी, उन चीज़ों को पहले से यहाँ समझ लेते हैं, फिर हम डेरिवेशन पे आएंगे जब हमें पूरी चीज़ क्लियर हो चुकी होगी। तो पहली चीज़ है यहाँ पे J n plus one into x R, इसका आपको पता होना चाहिए कि ये क्या होता है। J n plus one into x जब आपने फाइंड करना है तो ये जो जे एन एक्स है इसमें ही आपने एन की जगह एन प्लस वन पुट करते जाना है। आर में कोई फर्क नहीं पड़ेगा, वो एज it is आएगा। जहां एन आ रहा होगा, मसलन गामा फंक्शन में एन आ रहा है, इसकी जगह एन प्लस वन पुट कर देंगे। एक्स बाई टू है आगे, इसकी पावर है एन प्लस टू आर, इसमें एन प्लस वन पुट कर दें, प्लस टू आर हो गया। ये एक चीज़ है जो आपको पता होनी चाहिए। दूसरी चीज़ जो इसके साथ साथ इंपॉर्टेंट है वो ये है कि ज़रूरी नहीं है कि हम समेशन आर के ऊपर ही लें, हम किसी और चीज़ पे भी समेशन ले सकते हैं और उसको भी यूज़ कर सकते हैं, फिर भी ये J n plus one into x ही रहेगा। मिसाल के तौर पे अगर मैं समेशन आर की बजाय एम पे रख लेता हूँ, यहाँ माइनस वन की पावर में एम आ जाता है, यहाँ फैक्टोरियल भी एम का आ जाता है, यहाँ आर की जगह एम आ जाता है और यहाँ पे टू आर जहाँ लिखा हुआ है यहाँ पे भी एम आ जाता है, तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ये मेरे पास अभी भी J n plus one into x ही है। नतीजा क्या निकला कि ये एक दो तीन चार और पांच जगह पे सेम चीज़ आनी है बस, और जो चीज़ पर जो, जो चीज़ अंदर आएगी इन जगहों पे उसी पे समेशन होगी, समेशन जीरो से स्टार्ट होगी ज़रूरी है और इन्फिनिटी तक जाएगी। इतना अगर आपको पता चल गया तो काफ़ी है इसको प्रूव करने के लिए। एक और चीज़ जो रह गई वो भी कर दूं, छोटी सी है, साइड पे लिख लेते हैं। हम जनरली लिख सकते हैं, एक बिल्कुल आसान सा रिलेशन है, एम प्लस वन का फैक्टोरियल जो होता है वो इक्वल होता है m plus one into m factorial. ये हम एम प्लस वन फैक्टोरियल को इसके इक्वल लिख सकते हैं।
और यही हम इस प्रूफ के अंदर एक दफ़ा यूज़ भी करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप लेफ्ट हैंड साइड पे आ जाएं, इधर से स्टार्ट करें। Left hand side is equal to d by d x x to raise power minus n, J n x की जगह उसकी वो वैल्यू पुट करें जो बाय डेफिनेशन है, यानी जे एन एक्स की जगह इसकी ये वैल्यू यहाँ से लेके यहाँ तक है, इसको यहाँ पुट करेंगे तो असल में ये यहाँ लिखी जाएगी। तो हम लिखते हैं r from zero to infinity minus one to raise power r over r factorial gamma function n plus r plus one x by two की power n plus two r. अब नेक्स्ट जो स्टेप है उसमें हम क्या करेंगे, हम x to raise power minus n को अंदर लेके जाके मल्टीप्लाई करेंगे। इसमें दो चीज़ें समझ लें। पहली चीज़ तो ये है कि अगर हम इसको अंदर लेके जाके मल्टीप्लाई नहीं करते, हम इस पर पावर रूल लगाते हैं तो सॉल्व तो हो जाएगा, लेकिन हमारा जो प्रूफ है वो ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा, ज़्यादा टाइम टेकिंग हो जाएगा। नंबर वन। नंबर टू, समझने की ज़रूरत है कि कोई भी चीज़ जिसमें आर नहीं आ रहा वो उसको हम बाहर से अंदर भी लेके जा सकते हैं, अंदर से बाहर भी लेके आ सकते हैं। यानी समेशन किसके ऊपर है, आर के ऊपर। तो जिस चीज़ पर समेशन है वो अंदर से बाहर नहीं आएगी, जिस चीज़ पर समेशन नहीं है आर के अलावा बाकी जितने भी वेरिएबल हैं वो बाहर से अंदर आ सकते हैं, अंदर से बाहर आ सकते हैं। आर जो है वो बाहर से अंदर नहीं आएगा, बाहर होगा ही नहीं, सिंपल सी बात। वो समेशन के बाहर नहीं होगा, समेशन के अंदर ही पड़ा होगा बस। लेकिन समेशन के अंदर से आर वाली टर्म आप बाहर नहीं निकाल सकते। अब शुरू करते हैं। D by d x r from zero to infinity है, माइनस वन की पावर आर आ गई, आर फैक्टोरियल आ गया, गामा फंक्शन पे n plus r plus one आ गया है। अब x to raise power minus n को हमने अंदर लेके जाना था समेशन में, तो इसको यहाँ पे लिख लेते हैं। उसके बाद ये जो x बाई टू है इसमें पावर्स को हम अलहदा अलहदा करके लिख लेते हैं, x के साथ भी और टू के साथ भी। ये आपके पास आ गया x की power n plus two r और नीचे टू की power n plus two r. अब क्या करें, d बाई डी एक्स को अंदर ले जाएं। D बाई डी एक्स ने जहां ऑपरेट होना है वहां लेके जाते हैं उसको। माइनस वन की power r, r factorial, gamma function n plus r plus one, और x की पावर जो है ये माइनस एन और प्लस एन कट जाएगी और x की पावर में बचेगा सिर्फ टू आर।
नीचे क्या बचा होगा, टू की power n plus two r. ये जो x की पावर टू आर है इस पे डेरिवेटिव ने अप्लाई होना है आके, तो d बाई डी एक्स पहले कर लें, x की पावर टू आर। अब नेक्स्ट स्टेप बहुत इजी है, आपको पता है, माइनस वन की power r over r factorial. आप सोच रहे होंगे कि नेक्स्ट स्टेप का पता होता तो वीडियो ही क्यों देखते, ऐसी बात नहीं है। डेफिनेटली डेरिवेटिव लेना है तो पावर शुरू में आएगी, टू आर पावर शुरू में आ गई, एक्स की power two r minus one के इक्वल आ गई। अब यहाँ पे देखें कि समेशन स्टार्ट हो रही है जीरो से। जब r is equal to zero put करते हैं तो यहाँ पे r की जगह जीरो आ जाएगा, तो वो r is equal to zero पे पूरी टर्म जीरो हो जाएगी। तो इस समेशन की पहली टर्म जो है वो जीरो के बराबर होगी, तो उससे अगली टर्म्स जो है उनकी वैल्यू है, पहली टर्म की कोई वैल्यू नहीं। तो इसका मतलब है r is equal to zero put करने का फायदा नहीं है, फिर हम r is equal to one से भी स्टार्ट कर सकते हैं। तो हम इसलिए समेशन को चेंज कर लेते हैं जीरो की बजाय r is equal to one से। ये हमारे पास चीज आ गई। अब हम आगे चलते हैं, r is equal to one to infinity है। अब मसला हमारे पास एक है, वो ये मसला है कि समेशन हमारी वन से स्टार्ट हो रही है। मैंने आपको बताया था यहाँ पे प्रूव करने के लिए कि आपको, आपने समेशन को जीरो से ही स्टार्ट करना है, चाहे कोई भी वेरिएबल हो। तो समेशन को जीरो से स्टार्ट करने के लिए हम ये अज्यूम करते हैं, हम रिप्लेस कर देते हैं आर को m प्लस वन से। जहां जहां आर आ रहा है वहां वहां m प्लस वन लिख दें। मिसाल के तौर पे यहां आर आ रहा है, m प्लस वन कर दें, यहां आर आ रहा है, m प्लस वन कर दें, यहां आर आ रहा है, m प्लस वन कर दें। और भी गामा फंक्शन में आ जाएं, n प्लस आर था, m प्लस वन कर दिया, n plus m plus one plus one. उससे आगे चलें, टू की पावर n है प्लस टू आर की जगह two into m plus one कर दें।
ऊपर आर आ रहा है, उसकी जगह क्या करेंगे, टू के साथ उसकी जगह एम प्लस वन कर देंगे। एक्स की पावर टू आर में, एक्स की पावर में टू आर आ रहा है, वहां पे भी टू की जगह एम प्लस वन कर देंगे टू के साथ, और ये माइनस वन। ये ऊपर वाला स्टेप जो है इसको मिटा देते हैं, ये पहले जो एक फार्मूला लिखा था यहाँ पे थोड़ा तंग कर रहा होगा। अब यहाँ पे सिंप्लीफिकेशन की ज़रूरत है, वो फार्मूला यहाँ यूज़ करना था और यूज़ करने से जस्ट पहले मैंने मिटा दिया उसको। एम प्लस वन वन से स्टार्ट हो रहा है, तो एम कहाँ से स्टार्ट हो रहा है, एम जीरो से स्टार्ट हो रहा है। इसका मतलब है m is equal to zero to infinity minus one की पावर है एम प्लस वन। अगर कंपेयर करें तो यहाँ पावर एम है, तो माइनस वन की पावर एम इधर रहने दें, एक पावर बाहर ले आएंगे तो माइनस साइन बाहर आ जाएगा। अब यहाँ पे हम वो फार्मूला जो अभी मिटाया है हमने वो यूज करते हैं। एम प्लस वन का फैक्टोरियल इक्वल था m plus one into m factorial के। ऊपर ये जो टू आ रहा है और ये एम प्लस वन आ रहा है, ये वाला, इसको आप कैंसिल आउट कर दो इस एम प्लस वन से। इस टू को आप क्या करो, नीचे लेके आओ। टू को जब आप नीचे लेके आओगे तो ये ऊपर वाला टू नीचे आके टू की पावर माइनस वन हो जाएगी। तो अब आप लिख सकते हो नीचे लाके टू की पावर एन, सॉरी अभी ये गामा फंक्शन लिख लेते हैं पहले, गामा ऑफ एन, दो वन है, एक को पीछे ले आते हैं, n plus one plus m plus one. क्यों? क्योंकि हमने जाना इधर है, हमें अपने टारगेट का पता होना चाहिए। अब देखें यहां पे क्या आ रहा है, x की power two m plus one minus one, तो ये हो जाएगी x की पावर टू एम, खोलेंगे ब्रैकेट, प्लस टू होगा माइनस वन होगा। आपको यहां पे n भी चाहिए पावर में, और दूसरा आपको x की पावर माइनस एन बाहर चाहिए। तो आप क्या करें, x की पावर माइनस एन से बाहर मल्टीप्लाई करें और x की पावर n से अंदर मल्टीप्लाई कर दें। उसी पावर, मतलब ये है कि बाहर माइनस एन से मल्टीप्लाई किया है x की पावर, और अंदर x की पावर n से मल्टीप्लाई किया है, तो एज ए होल ये कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ये स्टेप कर सकते हैं। अब यहां पे हमारे पास आ जाता है minus x to raise power minus n, m from zero to infinity, minus one की power m over m factorial, और x की पावर में अब आपके पास आ जाएगा ये टू माइनस वन वन हो गया, तो x is equal to ये वाला n plus two m plus ये टू माइनस वन वन आ गया, और नीचे टू की पावर में भी आपने वो काम करना था। टू की पावर में n plus two m plus two minus one, two की पावर में भी नीचे आ रहा होगा, यहाँ पे भी आ रहा होगा, टू की power n plus two m plus two और माइनस वन प्लस वन, तो ये आपके पास आ गया n plus two m plus one. अब हमें जो चीज़ चाहिए तकरीबन तकरीबन बन गई है, हमने ये बनाना है और इसमें सिर्फ और सिर्फ ये जो पावर है ये थोड़ी सी तरतीब ख़राब है, तो वन को पीछे ले आए तो ये टू एम प्लस वन की बजाय n plus one plus two m हो जाएगा, ये वन भी पीछे ले आए n plus one plus two m हो जाएगा। नेक्स्ट स्टेप में आप क्या करेंगे, minus x to raise minus n, m from zero to infinity minus one की पावर एम, इसको इकट्ठा कर दें एक्स बाई टू की power n plus one plus two m. तो आप देख लें कि अब ये चीज़ बिल्कुल आपके पास बन चुकी है ब्रैकेट के अंदर, अगर ब्रैकेट लगा लेते हैं यहाँ पे, वैसे लगाने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन ब्रैकेट के अंदर ये चीज़ एग्जैक्ट बन गई। तो ये आपके पास क्या है, ये आपके पास लिखा हुआ है J n plus one into x, तो इसकी जगह वैल्यू पुट कर दें आगे जाके, बोर्ड तो तकरीबन ख़त्म हो गया, ये आपके पास आ गया minus x to raise minus n into J n plus one into x which is equal to right hand side.